Hello guys, what's up. आज हम करेंगे आपकी ts grewal की बुक का जो फर्स्ट चैप्टर है NPO चैप्टर का क्वेश्चन नंबर 9। ओके, साथ ही फर्स्ट से लेके क्वेश्चन नंबर 8 तक ऑलरेडी playlist में है, वहाँ जाकर देखो, अच्छे से प्रैक्टिस करो। कुछ समझ नहीं आ रहा है तो मुझे कमेंट करके बताओ कि क्या चीज़ समझ नहीं आ रही है। दूसरी चीज़, एक और साथ में playlist आपको मिलेगी ncert वाली, अगर आपको वहाँ से ncert के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं आप वहाँ से प्रैक्टिस करो। दूसरी चीज़ ये कि, अ, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ncert के सारे क्वेश्चंस भी देती हूँ, तो आप जो मुझसे बार-बार ये क्वेश्चंस करते रहते हो कि मैम ये हम इस नंबर का क्वेश्चन हमारे में कुछ और है, तो आप नंबर से ना देख के, हो सकता है एक आध नंबर ऊपर नीचे हो आपकी बुक में, वो एडिशन का फर्क हो सकता है, तो आप मतलब डिस्क्रिप्शन से क्वेश्चन देख लो, है ना। चलो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 के साथ। From the following information of a club, show the amount, match expense and match fund in the appropriate financial statement. ठीक है, हमें एक स्टेटमेंट दी हुई है, हमें इसके अकॉर्डिंग बैलेंस शीट और इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाना है। फर्स्ट क्या दिया हुआ है, match expense paid during the year ended 31 March 2019। ये जो दिया हुआ है ना, ये तो टोटल एक्सपेंस दिया हुआ है हमें 31 मार्च 2019 का टोटल एक्सपेंस, मतलब कुल अभी तक कितना खर्चा हुआ है। तो इसका क्या करना है ये मैं आपको बाद में बताऊंगी। आते हैं पॉइंट नंबर 2 पे, match fund as on 31 March 2019। हमारे पास 31 मार्च 2019 को जो मैच का फंड है वो कितना है, 24,000 रुपए। तो ये लाइबिलिटी है हमारी, बैलेंस शीट में लिखो मैच फंड कितना, 24,000। इसके बाद में नेक्स्ट दिया है donation for match fund. Match fund का डोनेशन है 40,000 रुपए। अब आप एक चीज देख, डेट भी सेम है, उस सेम फंड का है, तो हम लाइबिलिटी में से प्लस कर देंगे, प्लस डोनेशन कितना, 40,000 रुपए। इसके बाद में क्या करेंगे, नेक्स्ट दिया हुआ है हमें proceed from the sale of match tickets. Match की जो टिकट से सेल हुई है वो कितने की हुई है, 15,000 रुपए की। तो जो टिकट की सेल हुई है वो भी सेम फंड से सेम डेट को ही है, तो आप उसे भी इसमें प्लस कर दो। यहाँ पे लिखो सेल्स ऑफ टिकट।
कितना? 15,000। इन तीनों को प्लस कर लो और बाहर लिख दो। तो जब आप तीनों को प्लस करोगे तो आएगा 79,000। अब देखो आपके पास टोटल फंड कितना है, 79,000, लेकिन जो खर्चा दिया है वो कितना दिया है, एक वन जीरो टू ट्रिपल जीरो का, एक लाख दो हजार का। तो इसके लिए अब आप क्या करोगे, पहले 1,02,000 में से माइनस कर दो आप अपना 79,000। तो जब आप 102,000 में से 79,000 माइनस करोगे तो आएगा 23,000 रुपया। तो ये जो डिफरेंस निकल कर आया है ये कहाँ जाएगा, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। दूसरी चीज़, आप इसे, आपको अच्छे से समझ आया क्या हुआ है, जो हमारा खर्चा हुआ वो इतना है लेकिन फंड केवल इतना था, तो आपको इसे माइनस करना पड़ेगा। 23,000 रुपए कहाँ जाएंगे, ये आपका एक्सपेंडिचर है, खर्चा है आपका, तो आप इसे यहाँ पे लिखो मैच एक्सपेंस के नाम से। कितना, 23,000। हो गया सॉल्व। ठीक है, बहुत सिंपल था, समझ में आया। चलो स्टिल कोई डाउट है, कुछ ऐसा है जो आपको समझ नहीं आया, आप मुझे कमेंट करो, बताओ कि क्या प्रॉब्लम हो रही है, क्या चीज़ है जो आपको समझ नहीं आई है। दूसरी चीज़, वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करो और साथ ही अपने फ्रेंड्स के साथ चैनल को ज़रूर शेयर करो ताकि उनके जो भी डाउट्स हों, जब हम उन्हें चैनल पे सॉल्व करें तो हमारे भी काफ़ी सारे डाउट्स क्लियर हो जाए और कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए और अच्छी सी प्रैक्टिस होनी चाहिए। चलो मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you so much.